देवरा 1985 में आंध्र प्रदेश में हुए करमचेदु नरसंहार पर बनाई गई है। करमचेदु नरसंहार के बारे में जिन लोगों को पता नहीं है, उन्हें बता दें कि करमचेदु नरसंहार में कम्मा जमींदारों ने मडिगा दलितों को बेरहमी से मार डाला था। कम्मा जमींदारों उच्च हिंदू जात के लोगों को कहा जाता है। कम्मा जमींदारों की मडिगा दलितों के खिलाफ बढ़ रही हिंसा में कई लोगों की जान गई थी और बहुत से लोग गंभीर रूप से घायल भी हो गए थे। लोगों के घरों को जला दिया गया था और इसके साथ ही लूटपाट और रेप की घटना भी सामने आई थी। कई सारे लोग अपने घर छोड़ने के लिए मजबूर हो गए थे। ये नरसंहार लोगों को सामाजिक स्थिति से रूबरू कराता है। अब देवरा के इस घटना से प्रेरित होने की खबर कितनी सही है और कितनी गलत, इसे देखने के लिए अगले अपडेट या फिर फिल्म की रिलीज होने का इंतजार करना पड़ेगा। जल्द ही इस इंसिडेंट को थिएटर में देखा जा सकेगा। हाल ही में फिल्म का नया पोस्टर रिलीज किया गया, जिससे Jr NTR के दो चेहरे दिखाए गए। दोनों के ही एक्सप्रेशन अलग अलग हैं। नए पोस्टर को फेसेस ऑफ फियर का टैग दिया गया है। पोस्टर को देखते हुए कई लोग इस बात का अंदाज़ा लगा रहे हैं कि शायद फिल्म में Jr NTR डबल रोल में दिख सकते हैं। हालाँकि अभी तक इस फिल्म की कोई कंफर्मेशन नहीं दी गई थी। फिल्म की कास्ट की बात करें तो सैफ अली खान इसमें विलन का किरदार निभाएँगे। फिल्म की रिलीज डेट में भी काफ़ी बदलाव किया गया। पहले यह फिल्म 5 अप्रैल को ही रिलीज होने वाली थी, लेकिन शूटिंग के दौरान सैफ अली खान को चोट लग जाने की वजह से शूटिंग शेड्यूल को चेंज कर दिया गया था। बाद में खबर थी कि यह देवरा 10 अक्टूबर को दशहरा पर रिलीज की जाएगी, लेकिन फिर डेट में बदलाव करके इसे 27 सितंबर 2024 कर दिया गया। बॉलीवुड के मशहूर एक्टर सैफ अली खान ने अपनी फिल्मों से सुर्खियाँ बटोरने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। हीरो के साथ साथ वह विलन के किरदार में भी खूबी ढल जाते हैं। इस बात का सबूत सैफ अली खान कई मूवीज़ में दे चुके हैं। वहीं एक बार फिर वह देवरा मूवी में भी विलन बनते दिखाई देंगे। इससे जुड़ा सैफ अली खान का ज़बरदस्त लुक भी रिलीज हो चुका था, जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा था। एनटीआर और Janhvi Kapoor की देवरा मूवी में भौरा का किरदार अदा करते दिखाई देंगे। एक्टर के बर्थडे पर फैंस को सरप्राइज देते हुए मेकर्स ने भौरा का पहला लुक साझा किया था। सैफ अली खान अपने पोस्टर से बेहद गंभीर सोच में डूबे नजर आए। वही लंबे लंबे घुघरेले बालों ने सैफ अली खान के लुक को और भी ज़्यादा ज़बरदस्त बना दिया। देवरा मूवीज़ ने सैफ अली खान का लुक शेयर करते हुए लिखा, हम टैलेंट के पावर हाउस को और उस इंसान को जन्मदिन की शुभकामनाएँ देना चाहते हैं जो हर किरदार में जान फूंक देता है। भौरा यानी सैफ अली खान बड़े पर्दे पर एक बड़ी टक्कर होने वाली है। सैफ अली खान के इस लुक को लेकर फैंस भी खूब तारीफ कर रहे हैं। बता दें कि देवरा फिल्म में Jr NTR और Janhvi Kapoor मुख्य भूमिका में दिखाई देंगी।
मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो यह फिल्म 2024 के अप्रैल तक सिनेमाघरों में रिलीज होने का प्लान था, लेकिन अब यह डेट बदल दी गई थी। Devara Part 1 का ट्रेलर आ चुका है। इसमें Jr NTR और सैफ अली खान एकदम खौफनाक अवतार में दिखाई दे रहे हैं। टी सीरीज के यूट्यूब चैनल पर जारी किए गए इस मूवी के ट्रेलर में समुद्र के लुटेरों के इर्द गिर्द कहानी देखने को मिली है, जहां सैफ अली खान विलन और Jr NTR हीरो के किरदार में हैं। 27 सितंबर को आने वाली इस मूवी में Janhvi Kapoor भी अहम भूमिका में हैं। उनका इस फिल्म में जे आर एन टी आर संग लव एंगल दिखाया गया है। सोमवार 10 सितंबर को मुंबई में एक भव्य कार्यक्रम में फिल्म का ट्रेलर लॉन्च किया गया था, जिसमें फिल्म के कलाकार और क्रू शामिल हुए। दो मिनट उनतालीस सेकंड के कोराटाला ने Devara Part 1 की दुनिया को एक ऐसी कहानी में पिरोया है जिसने समुद्र को लाल कर दिया है। खून खराबा और मारधाड़ से भरी इस फिल्म में एनटीआर और सैफ के बीच जबरदस्त एक्शन सीन भी हैं। ट्रेलर में दिखाया गया है कि जिस जगह पर सैफ का किरदार और उसके आदमी रहते हैं, वहां डर का कोई अस्तित्व नहीं है, लेकिन Jr NTR के किरदार के आने से सब कुछ बदल जाता है। वह समंदर पर जहाज़ों के साथ हो रही लूटपाट और हत्याओं के कारण सैफ के साथ मिलाते हैं। वह समंदर पर जहाज़ों के साथ हो रही लूटपाट और हत्याओं के कारण सैफ से हाथ मिलाते हैं, लेकिन सैफ देवरा को ही खत्म करने की प्लानिंग करते नजर आते हैं। लोगों का इतना खून बहता है जिससे समुद्र भी नीले से लाल हो जाता है। वहीं Janhvi Kapoor के किरदार का Jr NTR के साथ इश्क फरमाया गया है। एक्ट्रेस ने ट्रेलर लॉन्च इवेंट में कहा कि यह उनकी तेलुगु में डेब्यू मूवी है। उन्हें लगता है कि इस फिल्म में उनकी घर वापसी की है। इस फिल्म में जे आर एन टी आर का डबल रोल है। वह पिता और बेटे दोनों की भूमिका निभाते दिखेंगे। यह मूवी तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी में रिलीज होगी। फिल्म आर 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 से देश विदेश में सिनेमा लवर्स की फेवरेट बन चुके एक्टर Jr NTR की अगली फिल्म देवरा का ट्रेलर रिलीज हो गया। मेकर्स ने कुछ वक्त पहले फिल्म के एक फर्स्ट लुक वीडियो शेयर किया था, जिसे Jr NTR को देखने के बाद फैंस में तगड़ी एक्साइटमेंट बन गई थी। अब फिल्म का ट्रेलर इस उत्साह को और बढ़ा रहा था। देवरा को दो पार्ट्स में रिलीज किया जाएगा। इसमें Jr NTR के साथ Janhvi Kapoor, Saif Ali Khan, Prakash Raj और शाइन टॉम चाको जैसे दमदार कलाकार नजर आने वाले हैं। अलग अलग इंडस्ट्रीज के कई बड़े नामों वाली कास्ट के साथ फिल्म देवरा हिंदी, तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ भाषाओं में रिलीज होनी है। इस पिक्चर में Jr NTR का खूंखार अवतार देखने को मिलेगा। देवरा के ट्रेलर में आपको बताया जाता है कि ये बहुत लंबी कहानी है, खून से समंदर को लाल कर देने वाली कहानी, हमारे देवरा की कहानी। ट्रेलर की शुरुआत लूटपाट और चाकू खंजर चलाने से होती है। इसके बाद आपको विलन और सैफ अली खान एकदम अलग अवतार में नजर आते हैं।
वीडियो में आगे Jr NTR का फर्स्ट लुक नजर आता है, जो एक शर्ट और ब्लैक लुंगी पहने है। देवरा का कोई तोड़ नहीं है, वो खूंखार इंसान है जो किसी से भी भिड़ने के नहीं सोचता। देवरा के ट्रेलर में Saif Ali Khan Junior NTR trailer में Jr NTR को आप हाथ में एक छोटी कुल्हाड़ी और भारी तलवार के साथ दुश्मनों से भिड़ते हुए देखते हैं। देवरा का लुक एनटीआर को एक भयानक हिंसक अवतार में दिखाता है। उनका सामना सैफ अली खान के किरदार से होता है, जो उनसे हारने के मोड में बिल्कुल भी नहीं है। दोनों एक्टर के बीच का ये फाइट सीन और ताना तनी सही में दिल खुश करने वाली है, साथ ही देखने वालों का उत्साह भी बढ़ा रही है। वहीं दूसरी तरफ आप नाजुक सी दिखने वाली जाह्नवी कपूर के भी कुछ सीन इस ट्रेलर में हैं। वीडियो से पता चलता है कि देवरा सिर्फ Jr NTR के किरदार पर आधारित नहीं होगी, ये बाप बेटे की कहानी लग रही है। फिल्म में समुंदर और समुद्री लुटेरों को दिखाया जाएगा, जिनके आतंक को देवरा रोकेगा। कुछ दिन पहले ही देवरा का गाना दौड़ी रिलीज हुआ था, जिसमें Jr NTR और जाह्नवी कपूर को दमदार और मस्ती भरा डांस करते देखा गया था। जाह्नवी की अदाएं और लटके झटके इस गाने के वीडियो में देखने लायक हैं, तो ही Jr NTR के डांस मूव का भी जवाब नहीं। डायरेक्टर कोराटाला शिवा की बनी फिल्म देवरा सिनेमाघरों में 27 सितंबर को रिलीज हो रही है। Jr NTR की most awaited film Devara part one का ट्रेलर रिलीज हो गया। लंबे इंतजार के बाद आखिरकार फैंस को फिल्म की झलक देखने को मिली। ट्रेलर में Jr NTR का दमदार अंदाज देखने को मिला, वहीं जाह्नवी कपूर संग उनकी केमिस्ट्री भी खूब जची। Devara Part 1 के ट्रेलर की शुरुआत डायलॉग से होती है। पुराने जमाने में नरकासुर नाम का एक राक्षस रहता था, वो लोगों को बहुत सताता था। ट्रेलर में Jr NTR का खूंखार अवतार देखने को मिला, वहीं सैफ अली खान की भी झलक देखने को मिली। Devara Part 1 के जरिए बॉलीवुड एक्ट्रेस जाह्नवी कपूर साउथ फिल्मों में डेब्यू करने जा रही हैं। ऐसे में फैंस उनकी इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। फिल्म का ट्रेलर रिलीज हो चुका है और इससे पहले फिल्म के दो गाने धीरे धीरे और दावड़ी भी रिलीज हो चुके हैं। दोनों गानों को दर्शकों का भरपूर प्यार मिला। Devara Part 1 एक तेलुगु एक्शन ड्रामा है जो 27 सितंबर को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रही है। फिल्म को कोराटाला शिवा ने डायरेक्ट करने के साथ साथ लिखा भी है। फिल्म को युवा सुधा आर्ट्स और एनटीआर ने प्रोड्यूस किया। कई मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म का बजट 300 करोड़ रुपए है। Jr NTR और जाह्नवी कपूर फिल्म में लीड रोल अदा करते नजर आए। वहीं सैफ अली खान फिल्म में विलन के रोल में दिखाई दिए। इसके अलावा Prakash Raj, Mika Srivanth, Shine Tom Chacko और चैत्र राय भी फिल्म में अहम भूमिकाएं अदा करते दिखाई दिए। तेलुगु सुपरस्टार Jr NTR और जाह्नवी कपूर स्टारर निर्देशक कोरताला शिवा की अपकमिंग मूवी को लेकर दर्शकों के बीच इस वक्त खासा क्रेज है। इस फिल्म को निर्देशक कोरताला शिवा बना रहे हैं। सुपरस्टार Jr NTR और जाह्नवी कपूर की पैन इंडिया रिलीज फिल्म है, जिसे मेकर्स ने भव्य स्तर पर बनाया है। इस मूवी को मेकर्स दो भागों में बनाने वाले हैं, जिसका पहला पार्ट 10 अक्टूबर 2024 को रिलीज होगा। फिल्म मेकिंग के वक्त से ही चर्चा में बनी हुई है।
इस बीच फिल्म के प्री रिलीज बिजनेस को लेकर एक दिलचस्प जानकारी सामने आई है, जिसके मुताबिक यह मूवी रिलीज से पहले ही सुपरहिट हो गई। जी हां, सामने आई जानकारी की माने तो फिल्म ने रिलीज से पहले ही अपनी पूरी लागत फिल्म के अधिकार बेचकर हासिल कर लिए। एंटरटेनमेंट न्यूज़ की दुनिया के सामने आई एशियन तेलुगु की एक रिपोर्ट के मुताबिक इस फिल्म ने रिलीज से पहले ही कई मोटी डील्स क्रैक की है। इसके जरिए फिल्म देवरा रिलीज से पहले ही करीब 400 करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। रिपोर्ट्स की माने तो Jr NTR और Janhvi Kapoor स्टारर फिल्म देवरा ने ये रकम सैटेलाइट, डिजिटल म्यूजिक और डबिंग राइट्स बेचकर हासिल की है। हालांकि अभी इस खबर की आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, मगर अगर ये रिपोर्ट सही निकली तो फिल्म रिलीज से पहले ही प्रॉफिट जोन में आ चुकी है। Jr NTR, Saif Ali Khan और जाह्नवी कपूर की आने वाली फिल्म देवरा का ट्रेलर रिलीज हो चुका है। प्रशंसकों को इस फिल्म का लंबे समय से इंतजार था। फिल्म के एक्शन से भरे धांसू ट्रेलर ने उनकी उत्सुकता और भी बढ़ा दी। देवरा के धांसू ट्रेलर की कहानी समंदर से शुरू होती है। ट्रेलर सैफ अली खान और Jr NTR के एक्शन से भरा हुआ है। ट्रेलर में सैफ अली खान और Jr NTR आमने सामने नजर आ रहे हैं। इसी बीच जाह्नवी कपूर और एनटीआर के बीच प्यार से भरी नोक-झोंक वाली केमिस्ट्री भी देखने को मिल रही है। हैदराबाद में हुए ट्रेलर लॉन्च इवेंट में Jr NTR, करण जौहर, जाह्नवी कपूर और सैफ अली खान शामिल हुए। इस दौरान जाह्नवी कपूर ने बताया कि देवरा उनकी तमिल डेब्यू फिल्म है और यह उनके लिए घर वापसी जैसा है। कुछ दिनों पहले फिल्म का दूसरा गाना धीरे धीरे रिलीज हुआ था। इस गाने को काफ़ी पसंद किया जा रहा था। गाने में जाह्नवी कपूर और Jr NTR की शानदार केमिस्ट्री देखने को मिली। वहीं जाह्नवी के मूव्स ने प्रशंसकों का दिल जीत लिया। गाने ने प्रशंसकों की उत्सुकता को और भी बढ़ा दिया था, जिसे अब इस ट्रेलर ने और भी ज़्यादा बढ़ा दिया। फिल्म की पूरी स्टारकास्ट जोर शोर से फिल्म का प्रचार करने में जुटी है। प्रमोशन के सिलसिले में तीनों सितारे सोमवार को कपिल शर्मा शो में पहुंचे। हालांकि सितारे जब शो में हिस्सा लेने पहुंचे तो फोटोग्राफर्स की भीड़ उमड़ पड़ी। धक्का मुक्की देख जाह्नवी कपूर को गुस्सा आ गया। फोटोग्राफर्स को टोकने के बाद वैनिटी वैन में चली गई। Jr NTR, Saif Ali Khan और Janhvi Kapoor starrer upcoming film Devara release से पहले ही लोगों के बीच सुर्खियां बटोर रही है। फैंस इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हालांकि फिल्म की सुर्खियों में रहने की कई वजहें हैं। कभी फिल्म की रिलीज डेट को लेकर तो कभी एनटीआर के लुक और किरदार की काफ़ी चर्चा हो रही थी। हाल ही में फिल्म की स्टोरी लाइन पर बात की जा रही है। देवरा 27 सितंबर 2024 को रिलीज होने वाली है। हाल ही में आई खबर से पता चलता है कि इसकी कहानी का कुछ हिस्सा रियल लाइफ इंसिडेंट पर बनाया गया है। इस इंसिडेंट ने आंध्र प्रदेश के हजारों लोगों की जिंदगियों पर गहरा असर डाला था। सिनेजोश की माने तो देवरा के डायरेक्टर कोरताला शिवा अपनी फिल्मों की स्टोरी में रियल लाइफ इंसिडेंट्स से इंस्पिरेशन लेते हैं, जो कि श्रीमंथुडु और आचार्य जैसी फिल्मों में देखने को मिलता है। फिल्म मेकर ने देवरा में सच्ची घटनाओं का इस्तेमाल किया है।